एक साइकलोजिस जो सिरियल खिलर वेगरा से डील करती है वो एक स्टेंजर से मिली उसे मिलने के बाद उसके साथ डिस्टर्बिंग चीज़े होना स्टार्ट हो गया अब इस सब के पीछे कौन है या आज के हमारी मुवी नेवर टॉक टू स्टेंजर इन 1995 की एक साइकलोजिक एक्स्टेंजर स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेक्टर सेरा जो एक साइकलोजिस्ट है एक सिरियल किलर के साथ बात कर रही थी सेरा ने का तुम्हें एक टिनेजर ने मर्डर करते हुए दिखा था किलर कहता है कि वो एक प्रॉस्ट्रूट है वो पैसो के लिए कुछ भी बोल देगी है सब मिलकर मुझे फसाने की कोशिश कर रहे है सैरा यहाँ किलर की मेंडल स्टेट एसेस करने के लिए आई हुई थी उससे लगता है कि किलर को मल्टीवर बसनेटी डिसोरडर की बीमारी है यह कंफिर्म करने के लिए यहाँ वो गया था इसके बाद सारा अपने फ्रेंड क्लिफ के साथ जो एक आर्टिस्ट है उसका एक्जिबिशन देखने के लिए आई हुई थी एक्जिबिशन बॉन्डेज या उस ताइप की कुछ दर्दनाक फोटोस का है सारा कहती है तो कुछ लोग होते हैं जो सचमुच में सब च वो सेरा को समेल करता है कहता है आज तुम्हारे खुजबिश बहुत ही अच्छी आ रही है उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था सेरा कहती है तुम मुझे फ्रेंड की तरह ही लगते हो क्लिफ ने कहा जब तुम या मूँ हुई थी तब हम दोने इंटिमेट हुए थे तब इस वज़े से उसका लोयर बहुत ही घुसा था सारा अपने आपको एक्स्प्रेंड करते हैं इस शायद उसे भूलने की विमारी है या उसे मल्टिवल पसनाइटी डिसॉर्टर भी हो सकता है जब तक मैं शूर नहीं तब तो मैं कोई भी जजमेंट नहीं देने वाली है इस बुछ से में यहाँ से चला गया रात में सारा अपने लिए ड्रिंग बाय करने के लिए आई हुई थी उसने एक बॉटल ली तब इस ट्रेंजर ने उससे कहा कि यह सही चोईस नहीं है इसके अलावा तुम कुछ और ट्राय करो इन दोनों को ड्रिंग्स के बारे में बहुत पहचाना मेरा नाम टोनी हम में सेक्षन में मिले थे टोनी ने कहा कि मैं यूजूली ऐसा कुछ भी करता नहीं पर इस टाउन में मैं नया हूँ और मुझे फ्रेंज की जरूरत है सारा कहती है तो किसी और को फ्रेंज बना लो टोनी ने कहा कि मैं अड्मिट करता हूँ तुम तुम्हारे पास की वाइन की सियर की है कहता है कि 61 की सारा पूछती है क्या तुम्हें लगता है क्या एक वाइन से तुम मुझे इंप्रेस कर सकते हो टोनी ने कहा कि मुझे लगता है कि तुम ऐसी औरत हो जिसे जीतना पड़ता है सारा कोई बात अच्छी लगी वह बाहर आकर टैक्सी लेती है तो टोनी अपनी बाइक लेकर उसके पास आया कहता है अब हाव भी कह दो सारा के पास टाइम नहीं था पर उसने अपना नंबर उसे दे दिया कहा कि मुझे कॉल करना सारा जब घर पर आई तो उसके फादर उसे मिलने के लिए आय हुए थे उन्हें अंदेरे में देखकर वो डर के थी सारा के अपने फादर के साथ relationship अच्छे नहीं है उन्हें father भी नहीं बुला दिये father चाहते थे कि आज रात वो यहीं रूखे पर Sarah उन्हें मना कर देती है father को एक बड़ी विमारी है तो उन्होंने कहा कि मैं जादा time तर जिन्दा नहीं रहूंगा हमें एक दूसरे के साथ time spend करना चाहिए जैसे कि Christmas Sarah कहती है हम Christmas में मिल सकते है पर प्लीज पहले मुझे call किजिएगा उसने father को मॉटेल के लिए पैसे दे दिये और वहाँ से निकाल दिया रात में Sarah का नेवर उसके पास आया वो एक लटकी के साथ था तो उसे वाटका चाहिए था Sarah कहती कि मेरे पास नहीं है नेवर कहता है मैंने तो तुमारी फ्रेज में देखा था वो खुद गया और लेकर आया Sarah इस बात से सप्राइस थी ये बहुत ही अच्छी डिटेल है जिसे आप याद रखिए मूवी के लास्ट में सब कुछ क्लेयर होगा एक्जाम और लाइन है तो उसमें भी आ सकता है नेवर घर में ही था तबी Sarah को टोनी का कॉल आया उसे अपना पता देकर Sarah को वहाँ बुलाया Sarah का नेवर इसके बारे में उसे पूछ रहा था Sarah फिर टोनी से मिलने के लिए उसके पुरानी से बिल्डिंग में बहुचिए टोनी ड्रिंग लेकर रेडी ही था Sarah ने का तुम मेरे लिए बहुत ही बुरे हो सब कुछ सही चल रहा था और नेक्स सेकर में मैं एक स्टेंजर के साथ ड्रिंग कर रही हू इसके बाद इन दोनों ने बहुत सारी बाते किये Sarah अपने एक्स बॉइफ्रेंट के बारे में टोनी को बताती है कहती है कि वो अचानक से गायब हो गया उसने कोई भी लेटर नहीं छोड़ा कोई भी कॉन्टेक्ट नहीं किया वो अभी वी उस वर बहुत ही जादा गुस्सा है Sarah के नेबर का मानना था कि अब एक साल हो चुका है उसे मुवान करना चाहिए अब यही करने की कोशिश वो टोनी के साथ कर रही है Sarah पुछती है तुम करते क्या हो वो कहता है कि मैं सिक्यूरिटी कंसल्टन्ट हो Sarah ने कहा तुम्हारे साथ होते वक्त मुझे बहुत ही सेफ लगता है आगे Sarah अपने बच्पन के बारे में बताती है उसने कहा कि जब वो छोटी थी तब ही उसकी मदर की कार एक्सिटन में डेथ हो गई थी उसके फादर का सेल्स का जॉब था तो हमेशा घूमते रहते थे वो अपने एंड के पास ही बड़ी हुई है ये सब बाते करकर Sarah को इंबारस लगा टोनी कहता है तुम्हें कंट्रोल में ना होना इन सब चीज़ों के बारे में बात करना ये सब सूट करता है इसके बाद इन दोनों ने एक दूसरे को किस किया और एक दूसरे की बाहों में ही सो गए सुबा होने पर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इसके बाद नेक सेन में Sarah Face से किलर के पास आई हुई थी वो उसे बुछती है कि लास्स सेशन में तुम आवाजों के बारे में बात कर रहे थे इस बार किलर ने कहा कि मुझे कोई भी आवाजे सुनाए नहीं देती वो गहता है तुम मुझे फ्रेम करना चाहते हो तुम अपनी साइड चूस कर लो एक तो तुम मेरे साइड पर हो या मेरे खिलाफ यावर वो बहुत ही गुस्सा हो गया था इंडारेक्ली उसे धमकी दे रहा था आज सारा जब घर पर पहुचिए तो उसके घर पर मुर्जाय हुए फुलों का गिव्ट भेजा हुआ था इस बात से वो डिस्टब हो गई रात में सारा और टोनी फिल से मिले टोनी सारा के लिए शुटिंग का गेम खेल कर उसे जीराफ गिव्ट देता है सारा पुछती है तुम्हारी इतनी शुटिंग अच्छी कैसी है वो गहता है कि मैं पहले पुलीस हुआ करता था सारा को बात बहुत ये सप्राइजिंग लगी ये उसने बात उससे चुपाई थी वो सारा को कहता है तुम भी शुटिंग ट्राइ करो वो मना कर रही थी पर फिर भी टोनी ने उसे फोर्स किया शुटिंग करते वक्त अपने बच्वन की याद सारा को आई अचाना से वो बेहोश हो जाती है टोनी उसे अपने घर पर लेकर गया था सुबा होने पर उसके लिए उसने टीवी बनाई सारा को टोनी के साथ होना अब अचाना से गलत लगता है उसने कहा कि अब मैं जा रही हो टोनी ने पहचान लिया कि उसे इंडारिकली ब्रिक अप कर रही है उस पर चिट गया कि उमें करती क्या हो हमेशा मेरे साथ पुश पुल पुश पुल खेलती रहती हो इन दोनों की फाइट होगी और सारा यहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में सारा ने अपना माइंड चेंज कर लिया वो फिर से टोनी के पास वापस आई ये दोनों इंटिमेट हो जाते है कर अने बर सारा को एक नोट मिला नियूस विवर की एक पेज का एक नमबर था ये सारा देखती है तो इसमें सारा की डेट के बारे में लिखा हुआ था इन सब बातों से डिस्टर्ब हो गए उसे लगा कि किलर ही ये सब करवा रहा है जाकर वो किलर के लॉयर से बात करती है वो कहती है तुम मिलकर मेरी हरास्मेंट क्यों कर रहे हो लॉर कहता है इसे मेरा कोई भी हाथ नहीं है अगर किलर ने ऐसा किया होता तो उसने मुझे बता दिया होता सेरा कहती है उसे multiple personality disorder है उसने शायद खुद किया है पर उसे याद भी नहीं इसके बाद next day सेरा की घर पर ही टोनी आया हुआ था यह दोनों मिलकर कुकिंग करते हैं कुकिंग करते करते पहन में आग भी लग गई थी दोनोंने मिलकरे बुझाए बहुत सारा तमाशा खड़ा हुआ पर यह दोनों इस बात को enjoy करते है टोनी को सारा के साथ होना यह बहुत अच्छा लगता है अचानक से सारा को उसके फादर का call आ जाता है एक क्रिस्मस के बारे में उससे पूछ रहे थे सारा कहती है कि मैं आप से बात में बात करूंगी टोनी ने नोटिस किया कि अपने फादर से बात करते हैं डिस्टरब हो गई थी उसने कहा कि अगर तुम चाहो तो क्रिस्मस में मैं तुम्हारे साथ रह सकता हो तुम्हें सपोर्ट करने के लिए सारा नहीं चाहती विए उसके फादर से मिले टोनी क्यों अजीब लगता है टोनी ने घर में ही सारा के एकस बाइफ्रेंट की फोटो नोटिस की उसको गायव हो एक साल हो चुका है पर फिर भी उसके घर में फोटो क्यू है इस बात को लेकर टोनी अपसेट हो गया सैरा कहती है इस फोटो को रखना में भूल गई थी इन चोटी-चोटी बातों को लेकर तुम उसे फाइट मत करो टोनी भी इस बात को इग्नोर कर देता है अगली दिन जब सैरा फेस एक काम से वापस आई तो उसकी कैट को मार कर उसे गिफ्ट कर दिया गया था इस बात से वो बहुत ही ज़्यादा डर गई और पुलीस के पास आती है पुलीस ओफिसर के पास बहुत सारे कैसेज थे तो उसे हल्प नहीं करता कहता है तो एक प्राइवेट डिरिक्टिव हायर कर लो ऐसे कैसेज में वो तुमें ज़्यादा हल्प कर सकते है सैरा उस पर भी गुस्ता हो गए आज उसे टोनी के सहारे की बहुत ज़रूरत थे उसे कॉल नहीं कर पए क्योंकि आउट आफ टाउन था मॉर्निंग में टोनी सैरा की घर पर आया पर सैरा कहती है अब बात करने के लिए अच्छी टाइमिंग नहीं है उसे वहाँ से कटाना चाहती थे टोनी मानता नहीं और घर में आ जाता है घर में अल्रेडी सैरा के नेवर था गुस्ता होकर बुश्ता है कि ये क्या यहाँ कर रहा है सैरा ने कल रात के बारे में उसे सब कुछ बता है वह गयती है कि एज़र फ्रेंड मेरे पास आया हुआ था टोनी गुस्ता होकर नेवर क वहां से निकाल देता है तोनी पर अब भी ट्रस्ट नहीं करती है उसे लगता है कि क्या टोनी नहीं उसे भीजी उसे फुलों के बारे में भी वही लग रहा था टोनी ने बात पहचान ली उसे कंफरन करता है सारा उसके बारे में इसा सोचती है तो उसे बहुत ही बुरा लग कहता है शायद तुम मुझे पर ट्रस्ट कर पाती है हर्ट होकर वहाँ से चला गया नेक्सिन में हम देखते हैं सारा ने प्राइवेट इंवेस्टिकेटर हायर कर लिया है वो इसके हेल्प से टोनी पर नजर रखेगी जब नेक्स टाइम वो टोनी के साथ डेट पर आई हुई इस बार वो प्रॉपर शुटिंग के लिए चलते हैं तोनी कहता है तुम तो गण से बहुत भी डरा करती थी। सारा ने कहा कि अब नीट रहूरूंग इए सारा चाहती तो है कि ओ तोनी पर ट्रस कर पाए तो उसे पूश्टी है मैं कैसे सीख सकती हो तोनी कहता है कि अब मैं बिना किसी डर की नीचे गिरूँगा मैंने अगर सरसुज में ऐसा किया इसका मतलब है मैं तुम पर ट्रस करता हू TikTokers के तरह सारा को भी एक करने के लिए गहता है सारा भी उस पर पुरा ट्रस करकर नीचे गिर गई और टोनी ने उसे बचा लिया टिक टॉकर्स की तरह आज इन्होंने अपना दिन बहुत ही अच्छे से स्पेंड किया था खुश थे तो रात में इंटिमेट हो जाते है अब टोनी फिर से अपने कुछ काम के लिए आउट आफ टाउन जा रहा था तो सारा का डिरेक्ट्व उस पर नज़र रखता है उसने कहा कि मैं किसी अलग टाउन जा रहा हूँ पर वो एल बनी गया सारा का टाउन यह सब बाते डिरेक्ट्व उसे बता देता है वहाँ जाने पर टोनी एक औरत और उसकी बच्चे से मिला डिरेक्ट्व सारा से कहता है शायद टोनी मैरीड है इस बात से सारा बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई नेक्सेन में हम देखते है सारा के घर में कोई इलिगली खुश गया था यह उसका नेबर नोटिस करता है और उसके पीछे हो भागा जो भी आदमी था उसने नेबर को बहुत ज़्यादा इंजूर कर दिया सारा को अभी अभी टोनी के बारे में पता चला है तो उसके घर पर वो पोश्चती है घर पर पोश्चने के बाद उसकी सारी जिज़े उसने चेक किए जिसमें उस पर एक फाइल उसे मिली इस फाइल में सेरा के बारे में सब कुछ रेकॉर्ड्स थे वो किस हाई स्कूल में गई थी उसकी मदर के साथ क्या हुआ था इस सब कुछ यहाँ दिया गया है सारा को फिर से फ्लैश बैक में याद आता है कि उसकी मदर की डेट सीडियों से नीचे गिर कर हुई थी वो इस बात से डिस्टर्ब हो गए थोड़ी देर में टोनी यहाँ पहुँच गया सारा कहती है कि मुझे अचानक से काम याद आया वहाँ से वो चली जाती है सारा जब घर पर आये तो उसके वॉल्स पर लिखा था तुम मर जाओ इस बात से वो और भी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई ज़रा रिलाक्स होने के लिए वो बात ले रही थे यहाँ देखते हैं उसके हिटर के स्क्रूस निकर गए थे यह कभी भी नीचे गिर सकता था सारा बाटटब से निकली उसके बाद ही नीचे गिर गया अगर बहले गिरता तो सारा की डेथ हो जाते इसके बाद सारा ने पुलिस को कॉल किया पुलिस ने उसके नेवर के साथ भी जो हुआ यह सो उसे बता दिया पुलिस कहती है कि एक सीरेस क्राइम है कोई तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा था सैरा कहती है कि आपको जाकर टोनी से बात करनी चाहिए वो जब घरपर आई तो टोनी औरी उसके घर पर था वो भाग कर बुलिस को कॉल करना चाहती थी पुलिस तोनी उसे रोक लेता है टोनी ने कहा मुझे तुमसे बात करनी है वो उस वर टरस नी करती है तो उसके साथ बरेक अप कर लेता है सारा कहती है प्लीज मुझे मारो मत वो डर गई थी वो अपने परस के बास गई टोनी को लगा कि वो गन निकाल रही है तो टोनी ने अपनी गन भी निकाल ली सारा और भी ज़ादा डर गई वो इससे बुछती है नुई यॉक में तुम्हारे साथ कुन थी टोनी कहता है कि वो मेरी कजन है बेनी ये सारा के एक्स बॉइफरेंड का नाम था एक्चुली सारा के एक्स बॉइफरेंड ने टोनी को हायर किया था पता करने के लिए कि उसके ब्रिदर को हुआ क्या टोनी कहता है मुझे सच सच बताओ उसके साथ हुआ क्या था सारा कहती है हम दोनों की भी जो भी था ऐसा जोट था टोनी कहता है कि बिल्कूल भी नहीं मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ सारा कुछ भी बात पर बिलिव नहीं करती उसे लगता है कि उसके साथ जो भी हो रहा था इसके पीछे टोनी ही था टोनी कहता है जोलो में तुमें कुछ दिखाता हूँ उसने सारा पे नज़र रखने के लिए हर जगा पर कैमेरे लगाय हुए थे इस कैमेरे में दिखाई देता है इस सारा के घर बर जो आया हुआ था उसके साथ जो भी हो रहा था योग खुद कर रही थे एक्चुली उसे multiple personality disorder है इसका मतलब है अचानक से उसकी personality change हो जाती है इस change के time में वो जो भी करती है उसे खुद को पता नहीं होता ये बात जानकर सारा बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गए तब ये उसके फादर उसे विजिट करने के लिए आ गए उनकी शूर्स की आवाज को सुनकर उसे अपना past याद आया एक्चुली सारा के फादर ने ही उसकी मदर को मार डाला था फिर उन्होंने सारा को गन दी थी कहा कि फादर को help करो सारा को trigger pull करने में help कि सारा कहती कि अब मुझे सब कुछ याद है तुमने मेरी मदर का murder किया था हर रात मेरे कमरे में आकर तुम मुझे abuse किया करते थे इसी वज़े से मेरी आर्ण मुझे उसके साथ लिकर गई वो चिट गई थी तो उसने अपनी गन निकाली तोनी उसे शान रहने के लिए कहता है उसने का मैं अपनी गन ग्राउंड पर रख रहा हूँ तुम भी ऐसा ही करो तोनी ने गन रखी वह सारा उसे शूट कर देती है उसकी personality अब change हो गई थी उसने का तुम्हें जानना था ना कि बेनी के साथ क्या हुआ है मैंने उसे मार डाला था वो भी तुम्हारी तरह ही मुझे जूट कहता था अपनी फादर की वज़े से हर आदमी को हेट करती है इसके बाद उसने फादर को भी मार डाला जल्दी से सारा घर वो ख्लीन कर देती है अपने खिलाफ कोई भी सबुद नहीं रखती अपने आप से गहती है तुम्हें इसके बारे में कुछ भी याद नहीं रहेगा वो घर के बाहर के और उसके बाद उसकी नॉर्मल की पसनलाइटी फेस से उसके पास वापस आई उसे लगता है इटोनी और उसके फाजर ने एक दूसरे को मार डाला यही बात तो पुलीस से भी कहती है पुलीस को यह सब सच लगा और उससे छोड़ देते है इसके बाद नेक्सीन में सारा मल्टिबल पसनलाइटी पर एक लेक्चर दे रही थी वो कहती कि जब भी बच्पन में बहुत बड़ा ट्रामा हो गया हो इस बात को छोटे बच्चे हैंडल नहीं कर पाते इससे कोग करने के लिए खोदी अलग-अलग पसनलाइटी बना लेते हैं यही सारा ने भी अपने साथ क्या था उसे इसके बारे में पता भी नहीं है मूवी के लास्ट में अब वो अपने नेवर के साथ रिलेशन्शिप में है इसी तरीके से यह मूवी हमें गेज करता हुआ छोड़ कर चली जाती है यह मूवी एक बहुत ही डिंजरस कैरेक्टर की ग्लिम्स थी है मूवी में हमने देखा था कि सेरा के फ्रीज में अलकोल थी उसे पता भी नहीं था इसका रिजन यही है कि उसे मल्टिबल पस्नियाटि डिसॉर्डर है इसी पॉइंट के साथ आज का वीडियो हम कतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज एसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीस लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोडिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तो प्लीज थैंक्यू आप अपने आपका खैल रखिये